नमस्कार, चन्द्रा क्लासेस प्रयागराज के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत। मैं आई के त्रिपाठी। हम लोग आज पढ़ेंगे संघ, संघात्मक व्यवस्था। क्या होता है संघ, इसको हमें समझना है, लेकिन इसको समझने के लिए हमें इसका अंतर किससे है इसको भी समझना है। अर्थात एक शासन व्यवस्था जो होती है संघात्मक, उसके विपरीत शासन व्यवस्था जो एक होती है वो होती है एकात्मक शासन व्यवस्था। संघात्मक शासन व्यवस्था और एकात्मक शासन व्यवस्था, संघात्मक शासन व्यवस्था और एकात्मक शासन व्यवस्था, एकात्मक शासन व्यवस्था। जब हम संघात्मक शासन व्यवस्था को पढ़ते हैं तो हमें एक संक्षेप में एकात्मक शासन व्यवस्था को भी समझ लेना होता है। इसलिए समझ लेना होता है कि यह किस तरह से इससे अलग है, तभी हम संघात्मक शासन व्यवस्था को अच्छी तरह से समझ सकते हैं। और भारत के संविधान में संघ और संघात्मक शासन व्यवस्था पे हमें विस्तृत चर्चा करनी है, वो अगली क्लासेस में हम लगातार इसको जारी रखेंगे। तो <clears throat> आज हम इसकी शुरुआत कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम संक्षेप में इसको समझ लें कि एकात्मक शासन व्यवस्था होती क्या है और संघात्मक शासन व्यवस्था से इसका अंतर कैसे रहता है, किस आधार पर रहता है। तो वास्तव में क्या रहता है कि केंद्र और राज्य, इन दोनों के बीच के संबंधों की प्रकृति कैसी है, इसके आधार पर संघात्मक और एकात्मक शासन व्यवस्था का अंतर स्पष्ट होता है। केंद्र और राज्य के बीच में किस तरह से शक्तियों का विभाजन है, शक्तियां जो विभाजित हैं उसमें केंद्र कहां तक हस्तक्षेप कर सकता है, दोनों अर्थात संघ और राज्य सह अस्तित्व में हैं या केंद्र का आधिपत्य रहता है, इन सब आधारों पर किसी भी शासन व्यवस्था को संघात्मक और एकात्मक में बांटा जाता है। तो वास्तव में एकात्मक शासन व्यवस्था क्या होती है, जिसमें सभी शक्तियां वास्तव में केंद्र में निहित होती हैं, संघ में या केंद्र में निहित होती हैं, और केंद्र प्रशासनिक सुविधा के लिए या अन्य किसी कारण से उनको इकाइयों को अर्थात राज्यों को दे देता है और राज्य उन विषयों पर शासन करते हैं। लेकिन चूंकि वो शक्तियां केंद्र के द्वारा दी गई हैं तो केंद्र उनमें कभी भी हस्तक्षेप कर सकता है और हस्तक्षेप करके उन शक्तियों या उन विषयों पर भी स्वयं ही शासन कर सकता है। तो ऐसी शासन व्यवस्था को कहा जाता है एकात्मक शासन व्यवस्था।
एकात्मक शासन व्यवस्था, इसी को सबसे पहले समझ लें, तब फिर संघात्मक शासन व्यवस्था अच्छे से समझ में आएगी। एकात्मक शासन व्यवस्था, एकात्मक शासन व्यवस्था ऐसी शासन व्यवस्था, ऐसी शासन व्यवस्था, संघात्मक शासन व्यवस्था क्या है? ऐसी शासन व्यवस्था जिसमें संविधान के द्वारा जिसमें संविधान के द्वारा समस्त शक्तियां, समस्त शक्तियां केंद्र को प्रदान की जाती हैं या केंद्र में निहित होती हैं। समस्त शक्तियां केंद्र या केंद्र सरकार में निहित होती हैं। तथा केंद्र सरकार अपनी ओर से कुछ शक्तियां प्रांतीय सरकारों को हस्तांतरित कर देती है। ये इस तरह से इसको कहते हैं एकात्मक शासन व्यवस्था, जिसमें सब शक्तियां संविधान के द्वारा केंद्र को ही दे दी जाती हैं, लेकिन केंद्र अपनी सुविधा की दृष्टि से, अपनी इच्छा से कुछ शक्तियां राज्यों को दे देता है। इस संदर्भ में डाइसी ने क्या कहा है? डाइसी कहते हैं।
डायसी क्या कह रहे हैं? एक केंद्रीय शक्ति के द्वारा, एक केंद्रीय शक्ति के द्वारा सर्वोच्च शक्ति, एक केंद्रीय शक्ति के द्वारा सर्वोच्च शक्ति, एक केंद्रीय शक्ति के द्वारा सर्वोच्च शक्ति का प्रयोग करने वाली शासन व्यवस्था या करने वाला शासन, सर्वोच्च शक्ति का प्रयोग करने वाला शासन एकात्मक शासन है। एकात्मक शासन। क्या कह रहे हैं डायसी? कि <clears throat> एक केंद्रीय शक्ति जो होती है, इस केंद्रीय शक्ति के द्वारा सर्वोच्च शक्ति का जो प्रयोग किया जाता है, इस केंद्रीय शक्ति के द्वारा सर्वोच्च शक्ति का प्रयोग किया जाता है, ऐसी शासन व्यवस्था ही वास्तव में एकात्मक शासन है। अर्थात उसमें एक केंद्रीय सत्ता होती है, वही सारी शक्तियों का प्रयोग करती है और वह जब चाहे और जितना चाहे उतना ही प्रांतों को देती है, उससे अधिक नहीं देती। इसका मतलब क्या होता है कि शक्तियों का विभाजन तो होता है, लेकिन शक्तियों का विभाजन संविधान के द्वारा नहीं होता। शक्तियों का विभाजन जो होता है वो केंद्र सरकार की इच्छा से होता है, उसकी सुविधा के आधार पर। और दूसरी बात क्या होती है, प्रांतों की निर्भरता केंद्र पर बहुत अधिक रहती है, क्योंकि सारी शक्तियाँ केंद्र में हैं, इसलिए प्रांतों की निर्भरता केंद्र पर बहुत अधिक हो जाती है। इसकी विशेषताएँ ये कहलाएँगी। क्या विशेषताएँ होंगी इसकी? एकात्मक शासन व्यवस्था की विशेषताएँ। पहली विशेषता क्या होगी? शक्तियों का जो विभाजन होगा, शक्तियों का विभाजन संविधान के द्वारा स्पष्ट रूप से नहीं होगा, बल्कि केंद्र सरकार के द्वारा। विभाजन संविधान के द्वारा संविधान के द्वारा स्पष्ट रूप से नहीं किया जाता, स्पष्ट रूप से नहीं किया जाता। एक बातें होती है, ठीक। दूसरा क्या होता है? दूसरा होता है प्रांतों की केंद्र पर अत्यधिक निर्भरता होती है, अत्यधिक निर्भरता होती है। क्यों होती है? क्योंकि सभी शक्तियां तो केंद्र में निहित हैं, तो ये निर्भरता बहुत अधिक होती है, अत्यधिक निर्भरता होती है। तीसरी बात क्या होती है कि चूंकि पूरा देश एक है, इसलिए नागरिकता एकात्मक होती, एकहरी होती, एकल होती। पूरे देश की शासन व्यवस्था एकात्मक स्वरूप की होती है, इसलिए नागरिकता भी एकल होती है। तीसरा क्या है? नागरिक, एकल नागरिकता होती है, ऐसा लिख, एकल नागरिकता होती है, एकल नागरिकता। अब एक बात ये होता है कि इससे लाभ क्या होता है, इस तरह की शासन व्यवस्था से क्या लाभ होता है या इसके गुण क्या होते हैं? एकात्मक शासन व्यवस्था के गुण क्या होते हैं? एकात्मक शासन व्यवस्था के गुण, के गुण ये अच्छाइयाँ क्या क्या होती हैं, ठीक, इसके गुण क्या होते हैं, नंबर एक दो करके लिखेंगे। सबसे पहला गुण क्या होता है? प्रशासन में सुविधा रहती है, प्रशासनिक सुविधा बहुत अच्छी रहती है। क्यों रहती है? क्योंकि एक जगह से सारे आदेश जारी होते हैं, इसलिए प्रशासनिक एकरूपता और प्रशासनिक सुविधा बनी रहती है। दूसरी बात क्या होती है कि छोटे राज्य जो होते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। छोटे राज्यों में प्रशासन पूरी तरह से एक रहता है और <clears throat> प्रशासन एक रहने का लाभ क्या मिलता है कि वो राज्य पूरी तरह से एकजुट रहता है, अर्थात देश की एकता और अखंडता के लिए भी ये बेहद लाभदायक होती है। तो इस तरह से इसके गुण प्रमुख कौन से हैं? देश की एकता और अखंडता, एकता और अखंडता के लिए, अखंडता में सहायक लिखने के लिए लाभदायक लिखने के बजाय में सहायक लिखने, में सहायक, देश की एकता और अखंडता में सहायक, एक बात आती है। दूसरी क्या आती है, छोटे देशों के लिए सर्वोत्तम है, क्योंकि छोटे-छोटे देश अगर हैं, अब उसमें भी संघीय व्यवस्था होगी तो बहुत छोटी-छोटी इकाइयों में परि-, में विभाजन हो जाता है, इसलिए छोटे देशों के लिए तो एक अच्छी शासन व्यवस्था है। और प्रशासन एक जगह से चलता है, इसलिए प्रशासन शक्तिशाली होता है, प्रशासन शक्तिशाली होता है या शासन व्यवस्था शक्तिशाली होती है, प्रशासन शक्तिशाली होता है। और तीसरी चीज क्या होती है कि प्रशासन में एकरूपता बनी रहती है, प्रशासन में एकरूपता, प्रशासन में एकरूपता बनी रहती है। ठीक, अगली चीज ये होती है। अब क्या है, इसके कुछ अवगुण भी होते हैं। अवगुण कौन-कौन से होते हैं या दोष कौन-कौन से होते हैं? अवगुण या दोष, इस एकात्मक शासन व्यवस्था के अवगुण या दोष कौन से होते हैं? सबसे बड़ा अवगुण इसका ये होता है कि <clears throat> इसमें केंद्र सरकार जो होती है वह निरंकुश हो जाती है, प्रांतों की स्वायत्तता बिल्कुल पूरी तरह से खत्म हो जाती है। दूसरी बात है, शासन एक जगह से संचालित होता है तो नौकरशाही की निरंकुशता बढ़ जाती है। इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण अवगुण है वो क्या है कि केंद्र सरकार निरंकुश हो जाती है, केंद्र सरकार निरंकुश हो जाती है, केंद्र सरकार निरंकुश हो जाती है। ठीक, पहली बात है, केंद्र सरकार निरंकुश हो जाती है, एक बात। दूसरी बात क्या होता है, नौकरशाही का प्रभुत्व हो जाता है, नौकरशाही का प्रभुत्व हो जाता है।
नौकरशाही का प्रभुत्व हो जाता है। वास्तव में क्या होता है, जब एकात्मक शासन होता है तो उस स्थिति में एक नौकरशाही इस तरह से विकसित हो जाती है जिसका बहुत अधिक प्रभाव प्रशासन पे होता है। और जब इसका प्रशासन पे बहुत प्रभाव होता है और एक ही जगह से सारा शासन हो रहा है तो उसके दो नुकसान और होते हैं। एक तो स्थानीय स्वशासन में बाधा पहुंचती है और दूसरा शासन में गुणवत्ता नहीं रह जाती, क्योंकि एक व्यक्ति इतना बड़ा काबिल होगा कि वो सारे शासन व्यवस्था को संभाल लेगा, ये बहुत मुश्किल काम लगता है। तो ऐसी स्थिति में प्रशासनिक गुणवत्ता, शासन की गुणवत्ता अपने आप कम हो जाती है। तो नौकरशाही का प्रभुत्व हो जाता है, उसका परिणाम क्या निकलता है? प्रशासन या शासन अक्षम हो जाता है, शासन अक्षम हो जाता है। और अगला नौकरशाही, अगला क्या है? स्थानीय स्वशासन में बाधा आ जाती है, स्थानीय स्वशासन में बाधा आती है, बाधा आती। तो ये वास्तव में क्या है? एकात्मक शासन व्यवस्था है। इसको हमने संक्षेप में पढ़ लिया क्योंकि हमें संघात्मक शासन व्यवस्था पढ़ना है। भारत में संघात्मक शासन व्यवस्था है और भारत के संविधान के भाग एक में ही इसका वर्णन किया गया है। यहीं से ये शुरुआत होती है इसकी। भारत के संविधान के भाग एक के अनुच्छेद एक में क्या लिखा गया है? भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ होगा। तो ये भारत राज्यों का एक संघ है। तो हमें वास्तव में संघ क्या होता है, उसकी विशेषताएं क्या होती हैं, फिर भारत का संघ कैसे बना है, उसकी क्या विशेषताएं हैं, इन सारी चीज़ों को हमें पढ़ना है। इसलिए हमने एकात्मक शासन व्यवस्था को एक संक्षेप में पढ़ लिया कि ये शासन व्यवस्था कैसी होती है, जिसमें एक सरकार होती है, केंद्रीय सरकार, जिसका प्रभुत्व बहुत अधिक होता है। सारी शक्तियां संविधान के द्वारा उसमें निहित होती हैं। संविधान शक्तियों का कोई विभाजन स्पष्ट रूप से नहीं करता है और ये शक्तियों का विभाजन केंद्र अपनी सुविधा के आधार पर करता है। इसीलिए वो कभी भी उन शक्तियों को वापस ले लेता है, उसमें हस्तक्षेप कर सकता है। तो इसके क्या गुण भी हैं, क्या दोष हैं, इसको भी हमने समझा। अब अगली क्लास से हम संघ, उसकी विशेषताएँ और भारत में संघात्मक शासन व्यवस्था कैसी है, इस चर्चा को जारी रखेंगे। और हमारे R O A R O, खंड शिक्षा अधिकारी बी ओ और एल टी के जी एस के लिए बैच संचालित हो रहे हैं। संस्था विद्यार्थियों को इस समय फीस में भारी भरकम छूट भी दे रही है, तो आप अपनी तैयारी अभी से शुरू कर लें। उसका फार्म आने, विज्ञापन आने का इंतज़ार न करें, क्योंकि अभी से आप उसकी तैयारी करेंगे तो आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी तरह से हो जाएगी। और इस समय Chandra Classes Prayagraj आपको फीस में भारी भरकम छूट दे रहा है, जिससे वो विद्यार्थी भी अच्छी तरह से अपनी परीक्षा की तैयारी कर सकें जो किसी तरह से आर्थिक कमजोरी महसूस कर रहे हैं। तो आर्थिक कमजोरी महसूस कर रहे हैं तब भी आइए, नहीं कर रहे हैं तब भी आइए, क्योंकि संस्था तो आपको छूट दे ही रही है, तो उसका लाभ लीजिए। और ये छूट इसी नवंबर माह तक है, इसलिए जल्दी आएँ और जल्दी पाएँ। आप उस छूट का भी लाभ लें और अभी से आप अपनी तैयारी अच्छी तरह से करें। तो उसके लिए डिटेल जानना है तो हमारे जो हेल्पलाइन नंबर है उस पर आप कॉल करके जानकारी प्राप्त कर लें, या आनंद भवन के सामने हमारे ऑफिस में आके आप। तो अगली क्लास में हम संघ और उसकी विशेषताएं और फिर भारत की संघात्मक व्यवस्था कैसी है, इस पर चर्चा जारी रखेंगे। Thank you.